नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल GK TRICK पे। सो आज के वीडियो में हम Mineral nutrition का जो है पार्ट करने वाले हैं। इकसठवा ये Biology mcqs का पार्ट है। साठ लेक्चर आप ऊपर आई बटन में देखेगा, आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ कि एक पैरेन्काइम्यूला लार्वा होता है और एक होता है आपका एम्फीब्लास्टुला लार्वा, ये दोनों जो है लार्वा आपको कहाँ देखने को मिलते हैं? ठीक है, इसका आंसर जो है मैंने आज के शॉर्ट्स में डाला हुआ है। आप पहले शॉर्ट्स देखिए मेरा चैनल पे विजिट करके, और उसके बाद जो है इसका आंसर जो है कमेंट सेक्शन में दीजिए। ठीक है, वहाँ पर आपको मिल जाएगा शॉर्ट्स के अंदर इसका आंसर। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Mineral nutrition के बारे में। तो उससे पहले आपने अगर GK TRICK ऐप को डाउनलोड नहीं किया, डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Biology का बैच चला हुआ है मेरा यहाँ पर, शाम को तीन बजे मैं लाइव आता हूँ यहाँ पे। ठीक है, B two Q F I code use करना, B two Q F I code use करना, बैच कोड, और आप जैसे ही कोड यूज़ करोगे तो मैं यहाँ से एक्सेस दे दूंगा आपको, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। लाइव सेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन अगर आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स चाहिए, प्रीवियस जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स है मेरे, उसके लिए आपको टू हंड्रेड रुपीज़ खर्च करने पड़ेंगे। तो आप इसको कर सकते हैं, क्योंकि आपके भले के लिए जो है यहाँ पर जो है मैं ये लाइव क्लासेस जो है वो ले रहा हूँ। ठीक है, तो अब चलता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following element is the constituent of chlorophyll? Chlorophyll का कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट कौन सा होता है? देखो यहाँ पर आपको कार्बन भी देखने को मिलेगा, हाइड्रोजन भी, ऑक्सीजन भी, नाइट्रोजन भी और मैग्नीशियम भी। ठीक है, ये सारे के सारे एलिमेंट जो है वो कॉन्स्टिट्यूएंट रहते हैं क्लोरोफिल के। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है कि क्लोरोफिल का कॉन्स्टिट्यूएंट कौन सा है आपका, ये आपका मैग्नीशियम है। अब मैग्नीशियम के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं कि जनरली जो एम जी टू पॉजिटिव एक डाइवेलेंट के रूप में जो है प्लांट इसको अब्जॉर्ब करते हैं, और ये क्या करता है कि जितने भी रेस्पिरेटरी एंजाइम्स होते हैं या फोटोसिंथेसिस के एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, उनको एक्टिवेट कर देता है, और साथ ही साथ डीएनए और आरएनए को भी ये एक्टिवेट कर देता है। ठीक है, और राइबोसोम स्ट्रक्चर को जो मेंटेन करने में भी हेल्प करता है। ये राइबोसोम के स्ट्रक्चर को मेंटेन करने में कौन हेल्प करता है, वो मैग्नीशियम ही जो है वो करता है। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which element is involve in synthesis of DNA and RNA. इनमें से कौन सा एलिमेंट ऐसा है जो इन्वॉल्व रहता है डीएनए की सिंथेसिस में और आरएनए की सिंथेसिस में? मैंने आपको भी बताया कि मैग्नीशियम ऐसा एलिमेंट है जो डीएनए और आरएनए की सिंथेसिस में जो है वो इन्वॉल्व रहता है, और राइबोसोमल स्ट्रक्चर में को मेंटेन करने में भी यही मदद जो है वो करता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, यह आपको याद रखना है। अब देखिए सबसे पहले सल्फर के बारे में देखते हैं। देखो हम सल्फर को जो है वो सल्फेट के फॉर्मेट में लिखते हैं। किसके फॉर्मेट में? सल्फेट के फॉर्मेट में लेते हैं। और ये जो है आपको दो एमिनो एसिड्स में देखने को मिलेगा, एक सिस्टीन में देखने को मिलेगा, एक आपको मिथियोनिन में देखने को मिलेगा। ठीक है, मिथियोनिन और सिस्टीन में आपको सल्फर जो है वो देखने को मिलेगा। और कुछ सेवरल को एंजाइम्स होते हैं, उनका एक कॉन्स्टिट्यूएंट रहता है, थायमीन का एक कॉन्स्टिट्यूएंट रहता है, बायोटीन का कॉन्स्टिट्यूएंट रहता है, को एंजाइम ए का कॉन्स्टिट्यूएंट रहता है और साथ साथ जो है फेरोडॉक्सिन का भी जो है ये कॉन्स्टिट्यूएंट रहता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो डीएनए सिंथेसिस और आरएनए सिंथेसिस में मैग्नीशियम जो है मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, sulphur is found in which amino acid. दो एमिनो एसिड में मैंने बताया आपको कि आपको एक तो मिथियोनिन होता है आपका जो एमिनो एसिड जहाँ पर आपको सल्फर देखने को मिलता है, एक होता है आपका सिस्टाइन, यहाँ पर आपको दोनों में सल्फर देखने को मिलता है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following element activates catalase enzyme and is essential for formation of chlorophyll. देखो कौन सा एलिमेंट ऐसा है जो एक्टिवेट करता है कैटलेज एंजाइम को और क्लोरोफिल के फॉर्मेशन में जो है वो इसेंशियल रहता है, वो एलिमेंट भी और वो एंजाइम भी। ठीक है, तो देखो कैटलेज एंजाइम को कौन एक्टिवेट करता है? आयरन एक्टिवेट करता है, और यही जो है आपका फॉर्मेशन ऑफ क्लोरोफिल में वो रहता है। ठीक है, एलिमेंट रहता है। तो ये याद रखना है, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अब देखिए आयरन को हम किसके फॉर्मेट में लेते हैं? फेरिक आयंस के फॉर्मेट में जो है वो लेते हैं, एफ ई थ्री पॉजिटिव के फॉर्मेट में हम इसको लेते हैं। ठीक है, लार्ज अमाउंट में जो है आ, रहता है ये बॉडी में। ठीक है, और एक तरह से याद रखें कि फेरोडॉक्सिन में आपको ये ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन्स करने में मदद करता है और साइटोक्रोम्स में भी आपको ये देखने को मिलता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन होते थे, which element helps in the splitting of water to liberate oxygen during photosynthesis. अब इनमें से कौन सा एलिमेंट ऐसा है जो फोटोसिंथेसिस के दौरान जो है स्प्लिटिंग, वाटर की स्प्लिटिंग में मदद करता है और उसी वाटर से आपका ऑक्सीजन जो है लिबरेट होता है। तो याद रखना है आपको कि फोटोसिंथेसिस की स्प्लिटिंग के, के में आपका वाटर की स्प्लिटिंग कौन करता है? आपका मैग्नीज करता है। साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि वाटर स्प्लिटिंग रिएक्शन में, वाटर स्प्लिटिंग रिएक्शन में आपका एक और एलिमेंट है, वो कौन सा एलिमेंट है जो मदद करता है? वो क्लोरीन मदद करता है। ठीक है, फोटोसिंथेसिस के दौरान जो स्प्लिटिंग होती है वाटर की, उस समय जो ऑक्सीजन रिलीज होता है वो आपका वाटर से ही रिलीज होता है, और उस स्प्लिटिंग ऑफ वाटर को कौन कॉज करता है? मैग्नीज करता है। और वाटर स्प्लिटिंग रिएक्शन में आपका कौन मदद करता है? वो क्लोरीन करता है। ये आपको याद रखना। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, अब देखो जितने भी एंजाइम होते हैं फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन और नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म में, तो उनको एक्टिवेट कौन करेगा? वो मैग्नीज ही करता है। ये आपको याद रखना है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। और एक और क्वेश्चन याद रखना है आपको कि ऑक्सिन जो हार्मोन होता है उसकी सिंथेसिस में कौन मदद करता है? वो आपका जिंक मदद करता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, Whiptail disease is due to deficiency of. देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मैंने ग्रुप में भी डाला था और आपको जो है वो जो है कम्युनिटी सेक्शन में भी डाला था मैंने। ठीक है, काफ़ी बच्चों ने इसका आंसर जो है वो मोलिब्डेनम दिया था और काफ़ी ने जो है जो है इसका जिंक भी दिया था। तो याद रखें कि जो विप्टेल डिजीज़ है वो किसकी डेफिनेशन की वजह, डेफिशिएंसी की वजह से होती है? वो मोलिब्डेनम की डेफिशिएंसी की वजह से होती है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये जो है Neet का क्वेश्चन आया था, विप्टेल डिजीज़ किसकी वजह से होती है? वो मोलिब्डेनम की डेफिशिएंसी की वजह से होती है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब देखिए मोलिब्डेट आयंस के फॉर्मेट में जो है हम मोलिब्डेनम को लेते हैं, प्लांट्स जो है मोलिब्डेट को, मोलिब्डेनम को लेते हैं। ठीक है, नाइट्रोजिनेज और नाइट्रेट रिडक्टेज को जो है ये एक्टिवेट करके रखता है और नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म में ये जो है पार्टिसिपेट करने के लिए जो है वो नाइट्रोजनेज और नाइट्रो रिडक्टेज को जो है वो तैयार करके रखता है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, नेक्रोसिस इज. नेक्रोसिस क्या है? देखो नेक्रोसिस एक प्लांट की डिजीज़ है। क्या है? प्लांट की डिजीज़ है। इसे में क्या होता है कि जो टिश्यूज़ होते हैं वो डेड हो जाते हैं। और वो क्यों होते हैं? क्योंकि वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ कैल्शियम की डेफिशिएंसी, मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी, कॉपर की डेफिशिएंसी, पोटेशियम की जो डेफिशिएंसी जो है वो आपको देखने को, अ, देखने को मिलती है। ठीक है, तो कैल्शियम, मैग्नीशियम, कॉपर और पोटेशियम की डेफिशिएंसी से जो है आपको प्लांट डिजीज़ देखने को मिलती है, नेक्रोसिस। और नेक्रोसिस क्या है? Death of tissues. C option इसका बिल्कुल राइट आंसर है। लॉस ऑफ क्लोरोफिल अगर हो जाता है, अगर किसी लीफ में से क्लोरोफिल का रोज लॉस होता है तो वह कंडीशन होती है क्लोरोसिस की। क्या होती है? क्लोरोसिस की कंडीशन होती है। अगर डिले हो जाती है फ्लावरिंग में तो उस समय क्या होता है कि कुछ जो एलिमेंट्स होते हैं जैसे नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया या मोलिब्डेनम हो गया, तो वो उसकी वजह से होती है डिले। ठीक है, और अगर सेल डिवीज़न रुक जाती है तो याद रखें कि वहाँ पर नाइट्रोजन, पोटेशियम, सल्फर और मोलिब्डेनम जो है वो डेफिशिएंसी होती है। ठीक है, इनकी डेफिशिएंसी होती है। तो याद रखना है नेक्रोसिस क्या है? Death of tissue. C option इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, brown spots appearing in leaves is due to toxicity of. देखो एक शब्द होता है टॉक्सिसिटी।
और एक शब्द होता है डेफिशिएंसी। दोनों का मतलब क्या है? देखो, मान लो कोई एलिमेंट है, मैग्नीशियम है, अगर ये ज़्यादा मात्रा में हो जाता है तो वो टॉक्सिसिटी जो हो जाती है, यानी कि पॉइजनस हो जाता है। अगर यही एलिमेंट जो है वो कम मात्रा में हो गया तो वो डेफिशिएंसी होगी, और डेफिशिएंसी से जो है वो कोई ना कोई डिजीज़ जो है वो होती है। टॉक्सिसिटी से भी जो है कोई ना कोई डिजीज़ होती है। तो ब्राउन स्पॉट्स जो डिजीज़ है वो एक टॉक्सिसिटी की डिजीज़ है, ठीक है। और लीव्स में देखने को मिलती है, वो किसकी वजह से होती है? वो मैग्नीज़ की वजह से होती है। किसकी वजह से होती है? ब्राउन स्पॉट्स डिजीज़ लीव्स में मैग्नीज़ की वजह से होती है। ये भी याद रखना है आपको कि जब किसी में मैग्नीज़ की जो है टॉक्सिसिटी बढ़ जाती है तो वहाँ से आयरन का डेफिशिएंसी होना जो है हो जाता है, मैग्नीशियम का डेफिशिएंसी हो जाता है और आपका जो है कैल्शियम का डेफिशिएंसी हो जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देते हैं, which of the following elements toxicity leads to deficiency symptoms of iron, magnesium and calcium. मैंने अभी आपको बताया कि अगर किसी एलिमेंट, कोई एलिमेंट जो है टॉक्सिक हो जाता है तो वहाँ पर कुछ ना कुछ डेफिशिएंसी होती है। तो ऐसा ही एक एलिमेंट है जिसके कारण जो है, जिसकी टॉक्सिसिटी बढ़ने के कारण आयरन, मैग्नीशियम और कैल्शियम की जो डेफिशिएंसी वो प्लांट्स में देखने को मिलती है। तो याद रखना है कि मैग्नीज की डेफिशिएंसी के कारण जो है वो आपको देखने को मिलती है, टॉक्सिसिटी के कारण, सॉरी टॉक्सिसिटी के कारण। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, chlorosis is due to. Chlorosis मैंने बताया कि जो आपका क्लोरोफिल का जो है लॉस हो जाता है किसी लीव्स में, ठीक है। तो क्लोरोसिस की जो डेफिशिएंसी है वो किसकी मदद से होती है? तो याद रखना है कि वहाँ पर आपको नाइट्रोजन भी देखने को मिलेगा, पोटेशियम भी देखने को मिलेगा, मैग्नीशियम भी देखने को मिलेगा, सल्फर भी, आयरन भी, मैग्नीज भी, जिंक भी और मॉलिब्डेनम भी। ये सारे के सारे एलिमेंट्स की कमी की वजह से जो है वो आपको डेफिशिएंसी देखने को मिलेगी क्लोरोसिस की। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो ये थे आज के टॉप टेन क्वेश्चंस। आई होप आपको जो है ये क्वेश्चंस जो है पसंद आए हों, और मैंने जो क्वेश्चंस के आंसर मांगे हैं आपसे उसका जो है कमेंट सेक्शन में मेरे को आंसर दीजिएगा। पैरेन्काइमुला लार्वा कहाँ देखने को मिलता है और आपको एम्फीब्लास्टुला लार्वा जो है वो कहाँ देखने को मिलता है, ये आपको आंसर देना है कमेंट सेक्शन में। जय हिंद।